आइए बढ़ते आगे और godrej कंज्यूमर्स इसने Raymond Raymond से अपना Raymond से कारोबार खरीदा है, FMCG रिलेटेड कारोबार खरीदा है। आइए इसकी पूरी डिटेल्स ली जाए।
दो दिन में आठ परसेंट नीचे है सर Godrej
godrej consumer और Raymond भी कल जितना बड़ा था आज वापस उतने बराबर हो गया, खाया पिया बराबर।
आज आज भी कुछ है जो डील का।
तो ऐसा क्या हो रहा है कि रेम godrej consumer को तो खराब लग ही रहा है, उनके लिए तो खराब लग ही रहा है, इवन Raymond के लिए भी इतना अच्छा नहीं लग रहा। तो डील की डिटेल्स और वजह बताने के, तै, के लिए तैयार है Nupur हमारे साथ है। Nupur बताएं।
बिल्कुल सर, godrej consumer के लिए तो काफ़ी एक्सपेंसिव डील है, क्योंकि पहले खबरें आ रही थी कि 2500 करोड़ में डील होने वाली थी दूसरे प्लेयर के साथ, लेकिन वो भी नहीं हो पाई थी क्योंकि वैल्यूएशन के कंसर्न थे।
हम्म।
अब तो इस डील को 2825 करोड़ में लिया है godrej consumer ने, Raymond का जो FMCG बिजनेस है उसे। तो godrej consumer के हिसाब से तो ये डील काफ़ी एक्सपेंसिव फिलहाल नजर आ रही है। अगर हम देखें FMCG business Raymond का, तो वो उसमें आता है पार्क एवेन्यू के डिओड्रेंट से, वो आते हैं कामासूत्र प्रीमियम ब्रांड से, ये कुछ प्रीमियम ब्रांड से जो Raymond के जो FMCG कारोबार में आते हैं उसे godrej consumer ने खरीदा है। 2825 करोड़ की डील है, पर इसमें से 100 करोड़ का कैश है Raymond का, तो 2725 के आसपास आपको दिखेगा। और मैनेजमेंट से कल जब हमने बात की थी तब उन्होंने कहा था कि टैक्स एडजस्टमेंट है 400 करोड़ का, तो उसे हटा देंगे तो नेट कैश उन्हें करीबन 2300 करोड़ के आसपास पे करना है। उसके हिसाब से इस डील की वैल्यूएशन 3.75 टाइम्स पर आती है, लेकिन आ, उस लिहाज से भी थोड़ा एक्सपेंसिव बाजार को ये नजर आ रहा है, जिसके चलते बैक टू बैक लगातार दो दिन इस स्टॉक में कमजोरी है। इनफैक्ट अगर FMCG कारोबार के हिस्टोरिकल रेवेन्यूज भी देखें तो एफ वाई ट्वेंटी वन में 411 करोड़ के रेवेन्यूज थे, एफ वाई ट्वेंटी टू में 522 करोड़ के रेवेन्यू किए थे इसने, और 2023 में अब अभी 622 करोड़ के आसपास के रेवेन्यूज है। तो उसके लिहाज से भी देखें तो इतनी ग्रोथ इस सेगमेंट में नहीं आती है, क्योंकि एक बहुत कॉम्पिटेटिव स्पेस है, यहाँ पे बड़े बड़े ब्रांड्स हैं। इनफैक्ट godrej consumer के लिए एक और कंसर्न निकल के आ रहा है कि ये अभी इस कैटेगरी में नहीं है, इसका इम्प्लीमेंटेशन करना इनके लिए एक डिफिकल्ट टास्क हो सकता है। बिजनेस को इंटीग्रेट करना, नए कैटेगरीज में वेंचर आउट करना, जब कॉम्पिटेटिव मार्केट है, तो ये एक बड़ा कंसर्न godrej consumer के लिए फिलहाल निकल के आ रहा है। इसके अलावा फिलहाल godrej consumer के पास करीबन 2000 करोड़ का कैश है, लेकिन फंडिंग के लिहाज से अभी भी उन्होंने कुछ फाइनलाइज नहीं किया है किस हिसाब से इसकी फंडिंग होगी। और जो एमडी साहब है godrej consumer की, उन, उन, उनका मानना है कि जो इन ब्रांड्स की ग्रोथ आने वाले कुछ समय में डबल डिजिट में हो सकती है, वो काफ़ी पॉजिटिव है इसकी ग्रोथ को लेकर। लेकिन एबिटा मार्जिन्स अगर आप देखेंगे तो godrej consumer के एबिटा मार्जिन्स Raymond के FMCG बिजनेस से ज़्यादा है, तो फिलहाल ईपीएस एक्रेटिव आने वाले कुछ समय में नहीं हो पाएगा जब तक एबिटा मार्जिन्स इनके मैच नहीं होते तब तक। अब Raymond ने भी कुछ अपने रीअलाइनमेंट किए, रीस्ट्रक्चर्स किया है बिजनेस में। पहला अपने FMCG बिजनेस तो बेच दिया, साथ ही साथ जो लाइफस्टाइल और लेगेसी बिजनेस है उसे अलग कर दिया। अब जो लिस्टेड एंटिटी है उसमें सिर्फ रियल स्टेट बिजनेस रह जाएगा। तो काफ़ी कुछ डेवलपमेंट हुआ है, लेकिन godrej consumer के लिए नेगेटिव इसलिए क्योंकि पहला एक्सपेंसिव है डील, दूसरी उनके लिए नया सेगमेंट है तो इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम हो सकती है और मार्जिन्स Raymond के कम है godrej consumer से।
हम्म तो इसलिए आप देख रहे हैं कि प्रेशर बना हुआ है और स्पेशली godrej consumer पर डील के बाद भी आपने फ्रेश सेलिंग देखी है। Raymond भी अब डील के ऑप्टिमिज्म के बाद रिएक्ट कर रहा है। शुक्रिया Nupur समझाने के लिए कि क्यों आज दोनों स्टॉक्स में आज आपको वीकनेस दिखी।